जब देशी गाए का इतना अच्छा क्रेज हो और उसके अंदर अगर राठी गाए की बात ना आए तो ये किस तरह से हो सकता है क्योंकि राजिस्तान के अंदर सुष केरिया की इतनी शांदा राठी गाए जो जदा गर्मी के अंदर भी और जदा सरदी के अंदर भी अपने आपको इतना अंकूल डाल लेती है की उसके इतनी जदा सरदी और गर्मी में दूद बलुद कम नहीं होता तो उससे पहले और अगर इस गाय की बात करें तो सबसे पहले सभी दोस्तों को मित्रों को नमश्कार राम राम आप देख रहे हैं रावजी डैरी फारम और मैं गोरी शेंकर वैसे तो हम हर रोज आपके लिए देशी कोवंश पे वीडियो लेके आते रहते हैं राठी में साहीवाल में थारपारकर में पर उसके बीच में से जो खासकर भाईयों द्वारा डिमांड की आती है कि हमारे को राठी नसल की गाय दिखाओ जो शुदता में परिपूरण हो य बहुत ही बढ़िया है जब इस गाय की डिटेल के बारे में अगर मैं बात करूँ तो गाय के अभी डिलीवरी के अंदर लगब अभी 15 दिन का समय बाकी पड़ा है और यह गाय अभी तीसीरी बार बच्चा देगी यानि कि थर्ड टाइम बच्चा देगी और 15 दिन इस गाय प्यार अडर बरेगी जो देखने योग्या होगा जो किसान भाई बोलते हैं कि हमारे को शांदर अडर क्वाल्टी वाली गाये चाहिए तो जो आज यह वीडियो को देख रहे हैं तो वो इस अडर की आडर को देख करके खुद आइडिया अनुमान लगा सकती हैं कि यह गा कि इतना दूद देने वाली शमता रखने वाली गाये है तो जिस तरह से हमारे को जिस किस मालिक से यह गाये आई है तो उसके द्वारा बताया गया है कि सेकंड वियानत के अंदर हम गाये का 15-16 लिटर तक इसका दूद निकालते रही है और अब की बार या तीसरी बार बच अच्छी वाली गाये जो आज हम आपके लिए लेक्या यह तिरी अच्छी गाये बहुत ही कम देखने को मिलती है और जो आज आप गाये देख रहे हैं तो एक बार मैं फिर इस गाये के डिटेल बता देता हूं कि अभी यह गाये तीसरी बार बच्चा देगी और जो दूद देने की शमता अलगबग इसकी 17 लिटर के करीब की है शांदर अटर क्वाल्टी वाली है कितना अच्छा गलकंबल है कितना अच्छी पीट फुठे की है और ग्रिस की बहुत ही अच्छी तरीके से संबाल की जाए जो ब्रेडिंग के परपस से भी हम इसको काम में ले सकते ह है क्योंकि इतनी प्योटी लिए शुर्टता लिए हो गाए बहुत ही कम देखने को मिलती है और अगर हम अपनी लोकेशन की बात करें पर यहां पर बात करें तो इसकी लोकेशन श्री गंगानगर से 20 किलोमेटर साइड में गाउं पड़ता आगे कमीनपरा गाउं आती है ग क्या गुमता